हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। तो गाइस, जो मैंने आज व्लॉग डाला था उसका आधा जो हिस्सा है वो मैं अभी अपलोड कर रही हूँ। और जो ये मैंने अभी बारिश का व्यू लिया है ना, ये आज का ही है, ये आज बुधवार का है। तो मैंने सोचा थोड़ा सा आपको दिखाती हूँ लाइव। हमारे रोज़ शाम को ना बारिश हो रही है। तो देखिए शाम को जब मैं आ गई थी वहाँ से, मतलब क्या बोलते हैं उसको, थ्रेशर, जहाँ पे मैंने आपको दिखाया था ना गेहूँ कैसे हमारे साफ़ करते हैं। उसके बाद देखिए मैंने लगाई थी चाय बनाने को। तो आज ना मैं आपके साथ गुड़ वाली चाय जो है उसकी रेसिपी भी शेयर करूँगी। एक और है जो आपके साथ शेयर करूँगी।
ये गुड़ जो है वो बहुत ही अच्छे से ना उबल चुका है, ये देखिए कुछ भी नहीं बचा है इसमें। और अभी मैं इसमें डालने वाली हूँ अब चाय पत्ती। तो ये डाल दी मैंने चाय पत्ती इसमें, थोड़ी सी और डाल देती हूँ। तो चाय पत्ती डाल के ना थोड़ी देर के लिए इसको उबलने देना है हमें।
वैसे तो मुझे लगता है कि शायद सभी को आती होगी गुड़ वाली चाय बनानी, इसमें क्या ख़ास बात है, पर ऐसे बहुत होंगे जिनको शायद ना भी आती हो। और देखिए गुड़ की जो चाय होती है ना वो चीनी वाली चाय से बहुत ही हेल्दी होती है। और गुड़ वाली चाय आजकल तो हमें ज़रूर पीनी चाहिए, क्योंकि आजकल पता है ना आपको कि कोविड कितना ज़्यादा चला हुआ है। तभी तो जब काढ़ा बनता है तो वो गुड़ का ही बनता है, क्योंकि जो गुड़ होता है ना वो हमारे गले को साफ़ करता है। तो मॉर्निंग में अगर हो सके तो गुड़ वाली चाय ही पीनी चाहिए। और गुड़ को ना हमें काफ़ी देर पहले उबाल के उबालना है ताकि वो अच्छे से पक जाए। और जब वो अच्छे से पक जाए, मतलब कम से कम दो से तीन मिनट के लिए तो अच्छे से उबलना चाहिए। उसके बाद हम इसमें दूध डालेंगे। तो देखिए दूध मैं डाल चुकी हूँ और उसके बाद ना इसको फेंटना है हमें, चाय को थोड़ा सी देर फेंटना है, मतलब तीन चार बार। और बस ये देखिए इसका कलर आपको थोड़ा ऐसा दिखेगा, क्योंकि ये गुड़ वाली चाय है तो इतना बहुत अच्छा इसका कलर नहीं आता है। और यहाँ पे बैठी थी बाहर मेरी नैना, और इसने ना बिस्किट का कर दिया, देखिए क्या कर दिया इसने। मैंने इसको बिस्किट दिए थे चाय के साथ खाने के लिए। तो चलिए आप भी चाय पी लीजिए हमारे साथ, हम भी पी लेते हैं। और देखिए शाम को बनाई आज मैंने एक ख़ास रेसिपी। तो ये देखिए टमाटर हैं, चार टमाटर लिए हैं और यहाँ पे देखिए तीन आलू हैं। सोच रही थी क्या बनाऊँ क्या बनाऊँ, तो कुछ यहाँ पे देखिए प्याज है लिए हुए मैंने, चार पांच प्याज लिए हुए हैं। तो आज मैं मिक्स वेज बनाने वाली हूँ और वो भी थोड़ी अलग तरीके से। मिक्स वेज बोल सकते हैं आप इसको, paneer bhurji भी बोल सकते हैं। तो थोड़ी थोड़ी मेरे पास सारी चीज़ें थी, इतना ज़्यादा पनीर भी नहीं था कि मतलब मैं शाही पनीर या कुछ और चीज़ मतलब बनाऊँ उस तरह से। तो मैंने बहुत सारी चीज़ें जो है मिक्स करके एक नई रेसिपी जो है <laughs> इन्वेंट करी है। और गाइज़ ये ना बहुत ज़्यादा टेस्टी लगी थी, बहुत ही ज़्यादा, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और रेसिपी को पूरा देखिएगा। अगर आपको अच्छी लगेगी तो लाइक भी कर दीजिएगा और जो कोई भी चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। तो देखिए अभी टमाटर को मैं काट लेती हूँ और साथ में देखिए जो ये आलू है ना, इनको कद्दूकस कर लिया है यहाँ पे मैंने। तो यहाँ पे इन दोनों को ना अच्छे से हम धो लेंगे।
और टमाटर भी धोने हैं, जो ये आलू कद्दूकस किया हुआ है ये भी धोना है। तो इसको धोने से दो फ़ायदे हो जाएंगे, एक तो कालापन निकल जाएगा आलू का, और दूसरा जो इसमें एक्स्ट्रा स्टार्च होता है शुगर पेशेंट के लिए अच्छा नहीं होता, तो वो भी निकल जाएगा। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने पानी डाला हुआ है इसमें और इसको मैं धो दिया है। और जो प्याज है इनको भी देखिए मोटे मोटे टुकड़ों में काट लिया है। तो प्याज को बहुत ज़्यादा बारीक नहीं काटना। और कढ़ाई में देखिए डाला हुआ है मैंने ऑयल। तो सिंपल सा जो तड़का लगता है बस, पहले सबसे पहले मैं डालूंगी साबुत जीरा। साबुत जीरा डालने के बाद थोड़ी सी मेथी, अगर चाहें तो, वैसे इतना ज़्यादा वायु नहीं होता ये, लेकिन मेथी जो है वो हेल्दी होती है। तो उसके बाद देखिए डाल दिए मैंने इसमें प्याज। तो थोड़ा सा इसको हमें बस ब्राउन करना है, थोड़ा सा, बहुत ही ज़्यादा भी जलाना नहीं है प्याज को। बहुत ही सिंपल रेसिपी है। कई बार होता है ना घर में कि थोड़ी थोड़ी चीज़ें बची होती हैं और हम सोचते हैं ये वाली बनाएं वो वाली बनाएं, तो इस तरह से हम उनको ना मिक्स करके और मिक्स वेज बना सकते हैं। और सबको ही घर में बहुत पसंद आई थी ये सब्ज़ी, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसको। तो देखिए जनरली जो मसाले हैं बस वही मैंने इसमें डाले हैं। और पता है क्या होता है, सुबह मैं आपको व्लॉग दिखाती हूँ ना और शाम को अभी कुकिंग का, क्योंकि दोनों चीज़ें मिक्स हो जाती है ना, तो एक तो व्लॉग बहुत बड़ा हो जाता है, इतना बड़ा व्लॉग ना कोई इतना देखता भी नहीं है। तो देखिए मसाले डाले मैंने थोड़े थोड़े और उसके बाद देखिए डाल दिए इसमें टमाटर। तो टमाटर को हमें थोड़े से मतलब दो तीन मिनट के लिए पकाना है। तो पहले टमाटर डाले हैं और उसके बाद डालेंगे हम इसमें बाकी। तो जिस सीक्वेंस में मैं डालूँगी उसी सीक्वेंस में आप भी डालिएगा अगर आप इसको ट्राई करेंगे तो। और बाद में देखिए डाल दिया मैंने इसमें नमक। तो देखिए नमक के बिना तो काम ही नहीं होएगा कोई भी, क्योंकि टमाटर जो है वो तभी गलेंगे अच्छे से जब हम इसमें नमक डालेंगे। तो बस यहाँ पे देखिए दो की मिनट के लिए ना मैंने इन टमाटरों को पकाना है। थोड़ा सा पानी डाल दिया इसमें ताकि ये ना तले में चिपके ना। और बस अभी मैं इसका ढक्कन थोड़ी देर के लिए बंद कर दूंगी और इसको पकाऊंगी दो से तीन मिनट के लिए। तो तो बस इस रेसिपी को बनने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, दस मिनट में ये बन के तैयार हो जाती है, बहुत ज़्यादा बिल्कुल टाइम नहीं लगता है इसमें। और टमाटर जो है वो गल चुके हैं थोड़े थोड़े, देखिए बाकी जो है ऐसे गल जाएंगे, बहुत ही ज़्यादा गलाने की ज़रूरत भी नहीं है इसमें, क्योंकि ये ऐसे चंक्स भी अच्छे लगते हैं इसके। और उसके बाद देखिए जो आलू और प्याज है उनको साथ में डाल देंगे अब हम, और बस इसको हम पकाएंगे लगभग पाँच मिनट के लिए। तो मेरे पास पता क्या था, मेरे ज़रा सदस्य ज़्यादा थे ना, रेसिपी में आप प्याज जो है ना थोड़े कम रखिएगा, मतलब आलू और प्याज दोनों की क्वांटिटी इक्वल ही रखिएगा। यहाँ पे आलू थोड़े कम हैं और प्याज थोड़े ज़्यादा हैं, तो पनीर, आलू और प्याज तीनों की क्वांटिटी सेम सेम होनी चाहिए। और बस अभी देखिए थोड़ी देर इसको हम ऐसे पकाएंगे। और थोड़ी देर से मतलब पाँच मिनट के लिए। जितने में ये पक रहा है उतने में देखिए मैं पनीर जो है उसको लग गई थी, थोड़ा इसको ना क्रम्बल सा कर लेंगे हम। तो इसको काटने की ज़रूरत नहीं है, हम इसको ऐसे ही बनाएंगे। भाई paneer bhurji बन रही है और इसको काटने से इतना ज़्यादा अच्छा टेस्ट नहीं आता है इसका जितना इस तरह से क्रम्बल करने से आता है। तो बस अभी देखिए कर लिया मैंने इसको क्रम्बल और उतने में मेरे जो आलू और प्याज और टमाटर हैं वो पक चुके हैं। बस अब बारी आती है इसमें लास्ट हमारा जो है इंग्रेडिएंट डालने की, तो वो है अभी हमने जो किया क्रम्बल पनीर है और वो इसमें हम डाल देंगे। तो सुपर टेस्टी हेल्दी रेसिपी बनके तैयार है और सिर्फ 10 मिनट लगे थे इसको बनने में, इतना ज़्यादा टाइम नहीं लगा था। बहुत ही यूनिक सी रेसिपी है, न्यू रेसिपी है और टेस्टी तो है ही, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसको और अपना फीडबैक ना मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर आप इसको बनाएंगे ना तो मेरी वीडियो पे आके आप ज़रूर बताइएगा, क्योंकि हमारे घर में तो सबको बहुत अच्छी लगी है और आप लोग भी ज़रूर बनाइएगा इसको, तो कैसी लगी आपको मुझे ज़रूर बताइएगा। तो चलिए बस इसकी प्लेटिंग मैं कर लेती हूँ। तो ये देखिए हमारी जो paneer bhurji है वो बनके तैयार है और इस तरह से देखिए इसकी प्लेटिंग की मैंने। प्लेटिंग क्या है, हम सब खा रहे थे ना, और जब मैंने निकाली थी यहाँ पे रोटी निकाली थी मैं सबको, पापा जी वगैरह मम्मी वगैरह सब बैठे हुए थे। तो बस यहाँ पे इस तरह से सिंपल सा हमारा जो डिनर है वो बनके तैयार है। रात को राइस ना खाने हो तो सूखी सूखी बनाई है। तो चलिए बस आज के लिए इतना ही, मिलूँगी आपसे कल, बाय।